Hello students, welcome to unique classes of RightWay. आज बच्चे हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर 18 के थर्ड क्लास में लैग्रेंजियन मल्टीप्लायर को आगे कंटिन्यू करेंगे। लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था थोड़ा सा उसका रिकैप भी ले लें। आज हम लोग लैग्रेंजियन पे नोट्स और प्रैक्टिस क्लास है हमारी। मैंने कहा था कि आपको लैग्रेंजियन पढ़ करके आना है, प्रैक्टिस में क्वेश्चन करेंगे तो सभी कोई साथ मिलजुल करके क्वेश्चन करेंगे। तो थोड़ा लास्ट क्लास का लैग्रेंजियन जो है वो हम लोग रिवाइज कर लें। तो लैग्रेंजियन में जो होता है, ये लैग्रेंजियन मेथड में मैक्सिमा या मिनिमा करने को पूछता है क्वेश्चन में कि find the optimal value, they may ask इधर मैक्सिमम और minimum value of the function f x y subject to some constraint function जो कि g x y is equal to c के फॉर्म में होगा। तो सबसे पहले हम लोग लैग्रेंजियन फंक्शन बनाते हैं। लैग्रेंजियन फंक्शन कैसे बनता है? L x y is equal to, just a minute कर ले, L x y equal to f x y minus lambda g x y minus c. उसके बाद से सेकेंड स्टेप में होता है कि एल एक्स डैश जीरो करते हैं, एल वाई डैश जीरो करते हैं, एल लैम्डा डैश जीरो करते हैं। फिर थर्ड स्टेप में होता है उनको सॉल्व करके हम लोग वैल्यूज निकालते हैं। फिर स्टेप फोर में होता है सारे पॉइंट्स पे value of the function f x y निकालते हैं। Then we decide which one is the maximum value and which one is the minimum value. जो वैल्यू आता है एफ एक्स वाई का, जब एक्स और वाई आप पुट कर देते हो, what ever value we get, उस वैल्यू में से हमें मैक्सिमम या मिनिमम चूज करना होता है। तो ये सारा था लैग्रेंजियन मेथड में। लेकिन अब वही हमारा पॉइंट ऑफ मैक्सिमा होगा और मिनिमा होगा, इसके लिए सेकेंड ऑर्डर कंडीशन भी हम लोगों ने किया था। सेकेंड ऑर्डर कंडीशन अगर आपको याद होगा तो bordered Hessian determinant, bordered Hessian determinant जिसमें था zero, g x dash, g y dash, वही सेम इधर भी आ जाएगा g x dash, g, g y dash. बाकी फोर प्लेसेस पे आ जाएंगे L x x double dash, L x y double dash, फिर L y x double dash, फिर L y y double dash. ये दोनों सेम होते हैं, ये आपको याद रखना है यंग्स थ्योरम और स्वार्ट्ज थ्योरम से। तो इसकी वैल्यू अगर पॉजिटिव आती है तो मैक्सिमा और इसकी वैल्यू नेगेटिव आती है तो मिनिमा। ये तो हमने किया था। एक और तरीका है मैक्सिमा मिनिमा प्रूव करने का कि हाँ यही पॉइंट ऑफ मैक्सिमा है, यही पॉइंट ऑफ मिनिमा है, उसको कहते हैं हम लोग एल्जेब्रिक मेथड। एल्जेब्रिक मेथड या एनालिटिकल मेथड रीजनिंग के साथ करते हैं, तो वो भी करेंगे हम लोग। कॉन्ट्राडिक्शन मेथड भी कहते हैं उसको। पहले एक नोट लिख लो आप लैग्रेंजियन पे, जो कि आपको याद रहेगा। नोट, नोट में है लैग्रेंजियन का फॉर्मेट कैसा बनता है। लैग्रेंजियन का फॉर्मेट बनता है F x y minus lambda, फिर आ जाता है जी एक्स वाई माइनस सी, इसी फॉर्म में होता है। अब उसके बाद से फिर हम लोग लैग्रेंजियन का L x dash is equal to zero करते हैं, L y dash is equal to zero करते हैं, L lambda dash is equal to zero करते हैं, करते हैं या नहीं करते हैं? बिल्कुल करते हैं। एल एक्स डैश जब आप जीरो करोगे तो आपको क्या मिलेगा, एफ का डेरिवेटिव आ जाएगा एक्स के रिस्पेक्ट में माइनस लैम्डा, और फिर जी का डेरिवेटिव आ जाएगा किसके रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में। मैंने पूरा जी एक्स वाई नहीं लिखा है, जी फंक्शन है एक्स और वाई, तो उसके पैरामीटर आप लिखो या ना लिखो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। यानी आप कहोगे कि मैम आप क्या कहना चाह रहे हो, तो एफ एक्स वाई का derivative with respect to x किया माइनस लैम्डा जी का derivative is equal to zero. यहाँ आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो सीधा f x dash minus lambda g x dash is equal to zero. ये पैरामीटर अब हर जगह इतना लिखने का फॉर्मेलिटी अब आपको पूरा नहीं करना, अंडरस्टूड है। ये हमारे एक्स और वाई के फंक्शन है। अब जब आप इसको करोगे, कभी जब आप करोगे तो f x dash is equal to lambda g x dash, और जब आप लैम्डा की वैल्यू निकालोगे f x dash by g x dash, तो लैम्डा की वैल्यू आगे, lambda is a fraction, lambda is a fraction of objective function with respect to x upon subjective function with respect to x. तो लैम्डा की इस तरीके से भी वैल्यू निकाली जा सकती है कि f को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दिया और g को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दिया, डिवाइड कर दिया, वो आ जाएगी लैम्डा की वैल्यू। क्लियर यहाँ तक? अब आगे देखते हैं, जब y के रिस्पेक्ट में करोगे तब क्या होगा। उसी तरीके से f y dash minus lambda g y dash is equal to zero. Y नीचे लिखा है, थोड़ा सा नीचे लिखते हैं सबस्क्रिप्ट के फॉर्म में, वो बताता है कि उसके रिस्पेक्ट में हम लोग पार्शियली डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं। तो f y dash is equal to lambda g y dash, तो यहाँ से लैम्डा निकलेगा f y dash by g y dash, और यहाँ से अगर आप करोगे तो लैम्डा गायब हो जाता है, ये कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, लैम्डा के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं ना, इक्वल टू सी, इससे कुछ ज़्यादा इंटरप्रिटेशन नहीं मिलता है। तो लास्ट में बस आपको याद यही रखना है कि f x dash g x dash is equal to f y dash by g y dash is equal to lambda, ये चीज़ आपको याद रखना है, ठीक है। और इसको हम लोग बोलते हैं कॉमन Common value of fractions in Lagrange multiplier, in Lagrange multiplier को बोलते हैं common value of fractions in Lagrange multiplier. मतलब f को with respect to x upon g को with respect to x, f को with respect to y upon g को with respect to y, ये आ जाता है हमारा लैम्डा। क्लियर बच्चे? ये था पहला नोट्स। और भी बहुत सारे नोट्स होंगे, वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे जब economic application of Lagrangian method करेंगे। तो आज लैम्डा निकालने का एक और तरीका बता दिया, शॉर्टकट मेथड है। कभी अगर आपको जरूरत पड़े तो f x dash upon g x dash, f y dash upon g y dash भी आप कर सकते हो। क्लियर? ठीक है। अब लास्ट क्लास में एक एग्जाम्पल किया था, आपको याद होगा, एग्जाम्पल किया था, इसको दो राउंड किया था हमने, 2nd order condition भी वेरीफाई किया था। तो एक एग्जाम्पल किया था, उसी एग्जाम्पल को फिर से देखना पड़ेगा। Maximise minimise f x y equal to x square plus y square, ये एग्जाम्पल 18.4 है आपके बुक का। Subject to g x y is equal to x square plus x y plus y square is equal to 3। इस क्वेश्चन को किया था हमने, पूरा, अ, मेथड के थ्रू किया था, लैग्रेंजियन बनाया था, L x y is equal to x square. घबराओ नहीं, अभी सॉल्व नहीं करेंगे, किया हुआ है लास्ट क्लास में lagrangean method से, उस रिजल्ट की हमें ज़रूरत है। फिर एल एक्स डैश किया था, एल वाई डैश किया था, फिर एल लैम्डा डैश किया था, फिर सॉल्व किया था, और हर पॉइंट का लैम्डा और हर पॉइंट का एक्स वाई सब कुछ निकाला था हम लोगों ने, याद है? सब कुछ निकाला था हम लोगों ने, अगर आपको याद है तो। तो पॉइंट जो हमें मिला था वो क्या क्या था, minus one, minus one, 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 फिर एक था root three, minus root three, फिर एक था माइनस रूट थ्री और रूट थ्री। और इसमें से ये दोनों मिनिमा के पॉइंट आए थे, याद होगा तो। ये दोनों मिनिमा के पॉइंट थे और ये दोनों मैक्सिमा के पॉइंट थे। एक तो हमने वैल्यू ऑफ फंक्शन से निकाला था और उसको सेकेंड ऑर्डर से वेरीफाई भी कर लिया था बॉर्डर हेसन डिटर्मिनेंट से। मैक्सिमा और मिनिमा अब आपको याद है, मैक्सिमा और मिनिमा अब आपको याद है। तो मिनिमा को प्रूव करने का दूसरा तरीका आ रहा है, तो एल्जेब्रिक मेथड।
algebraic और contradiction method, contradiction method to prove that that 1 1 is the point of minima. 1 1 ही पॉइंट ऑफ मिनिमा है, ये हमें प्रूव करना है। ये हमें क्या करना है बताओ? प्रूव करना है कि 1 1 ही हमारा पॉइंट ऑफ मिनिमा है। जो बच्चे लास्ट क्लास पढ़े होंगे उन्हीं को समझ में आएगा, ये हम लोगों ने कर रखा है लास्ट क्लास में, उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं, तो ध्यान दें। उसी में आगे हम लोग एक्सटेंड कर रहे हैं। तो हमारा एफ एक्स वाई क्या है? X square plus Y square है, और x square plus Y square हर जगह कॉन्टिन्यूअस होगा। थोड़ा बहुत हमने चैप्टर 15 कॉन्टिन्यूटी पढ़ा था, फंक्शन कहाँ कहाँ कॉन्टिन्यूअस होता है, तो एवरी फंक्शन विच इज, अ, जिसकी वैल्यू हम किसी भी पॉइंट पे निकाल सकते हैं वो कहलाता है कॉन्टिन्यूअस। डिनोमिनेटर में अगर जीरो नहीं है और रूट के अंदर नहीं है तो वो हर जगह कॉन्टिन्यूअस होगा। इज कॉन्टिन्यूअस फंक्शन, ये सिलेक्टिवली नहीं है, ये हर जगह है। इज कॉन्टिन्यूअस फंक्शन, कॉन्टिन्यूअस फंक्शन। अब जी एक्स वाई के बारे में जरा देख लें, क्योंकि ई वी टी हम लोगों ने चैप्टर 17 में पढ़ा हुआ एक्सट्रीम वैल्यू थ्योरम, उसमें था कि अगर फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है, डोमेन अगर उसका क्लोज्ड और बाउंडेड है, then it will have both maxima and minima. G x Y जो है वो है हमारा x square plus x Y plus Y square is equal to 3। अब इसका ग्राफ कैसे बनेगा, ग्राफ कैसे बनेगा अब ध्यान से देखें। अगर खाली x square plus Y square is equal to 3 होता, सपोज करो अगर x square plus Y square is equal to 3 होता तब तो ये सर्कल होता 3 रेडियस का, लेकिन इसमें एक टर्म है एक्स इंटू वाई, तो ये रोटेटेड, रोटेटेड इलिप्स बनता है। अब ये कैसे बनता है, इसके पीछे ना कोनिक सेक्शन और रोटेशन ऑफ एक्सिस पूरा एक टॉपिक पढ़ाया जाता है मैथ्स ऑनर्स में या बीए प्रोग्राम में, उन बच्चों को आता है, आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। आपको पता है कि इसका रोटेटेड इलिप्स बनेगा जो कि क्लोज्ड एंड बाउंडेड होगा, क्लोज्ड एंड बाउंडेड। अब एग्जाम में जरूरी नहीं है कि वो आपको इसी टाइप का देंगे, आप कहोगे मैम तो फिर इस टाइप का तो कोई भी क्वेश्चन हम कर ही नहीं पाएँगे। बिल्कुल कर पाएँगे, जरूरी नहीं है कि हर बार ये रोटेटेड इलिप्स ही देंगे, कुछ और भी दे सकते हैं, ट्रायंगल होगा, स्क्वायर होगा, कुछ इस टाइप का भी, या सर्कल होगा, वो भी तो हमारा अगर सर्कल टाइप का दे दिया तो ये भी तो हमारा क्या होता है, क्लोज्ड एंड बाउंडेड होता है। तो ध्यान से सुनना, देन बाई ई वी टी, EVT extreme value theorem, full form याद है या लिखना पड़ेगा? बाई ई वी टी यानी extreme value theorem. Extreme value theorem के लिए दो कंडीशन चाहिए होती थी कि फंक्शन जो है वो हमारा कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए, डोमेन जो है वो क्लोज्ड एंड बाउंडेड होना चाहिए, देन फंक्शन के पास मैक्सिमा और मिनिमा दोनों होगा। It has both maxima and minima, both maxima and minima. अब ज्योमेट्रिकली देखो इसमें क्या देखा गया है। ज्योमेट्रिकली, ज्योमेट्रिकली अगर हम x square plus x y plus y square is equal to three को अगर प्लॉट करें, पता है ये कैसा एलिप्स मिलता है? ये रोटेटेड एलिप्स मिलता है, कुछ इस टाइप का, ठीक है। ये पॉइंट है हमारा वन वन, ये पॉइंट है माइनस वन माइनस वन, ये पॉइंट है, अ, ने-, अ, सेकेंड क्वाड्रेंट में आ गया तो माइनस रूट थ्री और रूट थ्री, और इस पॉइंट का हो जाएगा रूट थ्री और माइनस रूट। ध्यान से सुनो, फंक्शन तो हमारा एफ एक्स वाई कहता है कि आप x square plus y square निकालो। X square plus y square क्या होता है? अगर आप गौर से देखो, x माइनस जीरो का square plus y minus zero का स्क्वायर का होल स्क्वायर है, यानी कि डिस्टेंस का स्क्वायर है। किसका? फ्रॉम ओरिजिन। ये एक तरीके से डिस्टेंस निकालेगा। एफ एक्स वाई क्या देगा हमें? तो distance of any point from the origin, उसका स्क्वायर देगा, डिस्टेंस का स्क्वायर देगा। तो ज्योमेट्रिकली भी देखने से लग रहा है कि ये डिस्टेंस काफी कम है, मिनिमम है, इन्हीं दोनों पॉइंट पे मिलेगा, और मैक्सिमम डिस्टेंस ये रहा, इन दोनों पॉइंट पे मिलेगा। ज्योमेट्रिकली आप देख सकते हो कि geometrically one one and minus one minus one are closest to किसके? ओरिजिन के, इसलिए इसी पे मिनिमम मिलेगा। And root three minus root three comma next sentence है minus root three root three are farthest point from zero zero, इसलिए इनका डिस्टेंस जो होगा ना वो ओरिजिन से क्या होगा? मैक्सिमम होगा।
तो ज्योमेट्रिकली भी हम लोग डिसाइड कर सकते हैं, लेकिन ज्योमेट्रिकली सिर्फ वैसे क्वेश्चन में हम अप्लाई कर सकते हैं। देखो एक तो था हमारा फंक्शन निकाल करके और, अ, लॉजिकली डिसाइड करना कि कौन सा मैक्सिमम है, एक था हमारा सेकेंड ऑर्डर वेरिफिकेशन, थर्ड है ज्योमेट्रिकली, चौथा हम लोग पॉलिनोमियल वाला करेंगे। ज्योमेट्रिकली उसी में पॉसिबल है जिसका जी एक्स वाई थोड़ा सिंपल होगा, जिसका हम ग्राफ आसानी से बना सकेंगे, और एफ एक्स वाई में क्लियर होगा कि हम निकालना क्या चाह रहे हैं। जैसे यहाँ एफ एक्स वाई था x square plus y square, तो इतना मैथमेटिक्स से हमारा ब्रेन शार्प है कि हम उसको समझ सके कि डिस्टेंस निकालेगा। तो हर जगह ज्योमेट्रिकली बच्चों के लिए लगाना मुश्किल होता है, लेकिन इस क्वेश्चन में समझाना मेरा काम था तो मैंने समझा दिया। ज्योमेट्रिकली हम लोग आपको कहेंगे आप अवॉइड करना, ज्योमेट्रिकली में आप नहीं कर पाओगे, कहीं फंस जाओगे जा करके। अगर मान लो जी एक्स वाई का बना भी लिया, एफ एक्स वाई क्या निकालना चाह रहा है आपको क्या पता, ठीक है। तो इसलिए एफ एक्स वाई हर बार वो ओरिजिन से डिस्टेंस थोड़ी होगा, कुछ और भी हो सकता है, इसलिए आप उसको मत करना। हाँ नेक्स्ट वाला आप कर सकते हो, जो अभी हम लोग करने जा रहे हैं ना अलजेब्रिकली, वो कर सकते हो आप। इस वाले मेथड में किसी को कोई प्रॉब्लम? अब जो नेक्स्ट मेथड बताने जा रही है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 2nd order condition नहीं यूज करना और हमें वेरीफाई करना है। To verify one one is the point of minima. ऐसे ही आप बाकी के चार, मतलब बाकी के तीन पॉइंट के लिए भी आप वेरीफाई कर सकते हो। अब एक होता है method of contradiction. We apply, we apply method of contradiction. Method of contradiction क्या है कि अगर वन वन नहीं है मिनिमा का पॉइंट तो कोई और पॉइंट होगा इसके आसपास में। तो let one one is not the point of minima and some other point may be minima. Some other point may be minima. से अदर पॉइंट को किस तरीके से ले लेंगे, वन में कुछ चेंज कर दो और वाई में भी कुछ चेंज कर दो। एच और के प्लस और माइनस भी हो सकते हैं। अगर प्लस होगा तो वन से राइट में जाएँगे, अगर माइनस होगा तो लेफ्ट में जाएँगे, और वाई में अगर प्लस होगा तो ऊपर जाएँगे, नीचे जाएँगे, अगर माइनस होगा के तो। अब मुझे ये बताओ कि ये वन प्लस एच और वन प्लस के लेने के पीछे मकसद क्या है? इट इज डिफरेंट फ्रॉम कहाँ से? डिफरेंट फ्रॉम वन वन, और इसको हमने माना है कि ये मिनिमा का पॉइंट है, but is considered as point of minima, माना हुआ है, लास्ट में कॉन्ट्राडिक्शन आएगा फिर ये नहीं होगा।
वन वन को छोड़ करके कोई और पॉइंट इसी डिजाइन का बन सकता है। कोई भी पॉइंट को आप सेट कर सकते हो, आप कोई भी पॉइंट उठा लो। मान लो मैंने उठा लिया फाइव और सिक्स, तो आप इसको लिख सकते हो वन प्लस फोर और वन प्लस फाइव, तो एच हो गया फोर और के हो गया फाइव। कोई भी दूसरे पॉइंट को आप वन प्लस एच और वन प्लस के के फॉर्म में आप लिख सकते हो। अब देखो, अगर ये पॉइंट ऑफ मिनिमा है तो ये एफ एक्स वाई को भी सेटिस्फाई करेगा और जी एक्स वाई को भी सेटिस्फाई करेगा, है ना। तो एफ एक्स वाई इसका क्या निकलेगा, एफ एक्स वाई क्या था, x square plus y square, simple था। तो वन एक्स वाई यानी कि f of one plus h one plus k, इसको निकालोगे तो वन प्लस एच का होल स्क्वायर वन प्लस के का होल स्क्वायर, पूरा खोलेंगे तो h square plus one plus two h plus k square plus one plus two k, ये आ गया हमारे पास। आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सकते हो, h square plus k square plus ये दोनों मिलकर के टू हो गए और टू एच प्लस टू के, तो टू अगर कॉमन ले लोगे तो आ जाएगा वन एच प्लस के कर दो और कांस्टेंट को अलग कर दो टू, ये हो गया। आप इसको मान लो अभी for the time being equation number one, यानी एफ एक्स वाई को सेटिस्फाई करेगा ये पॉइंट, क्योंकि ये मिनिमा का पॉइंट है तो ये फंक्शन एफ पे तो लाई करेगा। अब ये जी एक्स वाई को भी सेटिस्फाई करेगा, one plus h comma one plus y now satisfy g x y also. G x y में क्या है बताना, एक्स स्क्वायर था, वन प्लस एच स्क्वायर हो गया, एक्स इंटू वाई था तो one plus h into one plus y हो गया, प्लस वाई स्क्वायर था तो one plus y square is equal to three था, यही था ना। किसी को इसमें कोई डाउट? देखो ये चीज़ें थोड़ी सी मुश्किल होती हैं, स्टार्टिंग में आप पढ़ रहे हो और चैप्टर 18 आ गया अचानक से, 18 थोड़ा डिफिकल्ट चैप्टर माना जाता है, लेकिन आप M M E one, M M E two पढ़ चुके हो तो एम एम ई थ्री में इतना डिफिकल्टी लेवल नहीं लगेगा आपको अगर आपने ढंग से पढ़ा हुआ है तो। अगर आपको डिफिकल्ट लग रहा है तो आपके पास वीडियो है, रिकॉर्डेड लेक्चर से आप उसको दो बार तीन बार देखो, फिर वो बहुत आसान लगने लगेगा आपको। लेकिन करना तो है, हम लोग कोई टॉपिक छोड़ नहीं सकते क्योंकि कहाँ से क्वेश्चन आ जाएगा कुछ नहीं पता, और आपके बुक में से वो कहीं से भी कुछ भी पूछ सकते हैं। ये टॉपिक भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी करना चाहिए। तो ये आ जाएगा one plus h square plus two h plus, अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, one plus h plus y, y कहाँ से आ गया, के होगा ना, एक मिनट, यहाँ पर के कर दो। देखो किसी ने भी मुझे नहीं टोका, आप लोग का ध्यान नहीं है क्लास में।
ठीक है, तो 1 plus h plus k plus h k हो गया। अब इसको एक्सपेंड कर रहे हैं, 1 plus k square, k square plus two k is equal to three. अब देखना ये 1 1 1 तीनों मिलकर के हो जाएगा 3 plus h square plus k square. इधर देखो टू एच एच, और भी कोई एच है, टू एच और एच और नहीं है तो थ्री एच हो गए। फिर के कितना है, आ, के टू के, ये भी थ्री के हो गया। और भी है कोई, के स्क्वायर ले चुके हैं, एच स्क्वायर ले चुके हैं, ये ले चुके हैं, एच और के ले चुके हैं, ये भी ले चुके हैं। अब बस बचा एच के इक्वल टू थ्री। तो सबसे पहले तो ये थ्री थ्री कैंसिल हो गया और हम लोग ये करने वाले हैं एच प्लस के की वैल्यू निकाल करके 1 में सब्सटीट्यूट करेंगे। एच प्लस के के लिए इन दोनों को कॉमन लेना पड़ेगा, तो ध्यान से देखना, three h plus k is equal to उधर जाएगा तो minus h square plus k square plus, plus नहीं हो जाएगा माइनस एच के। तो एच प्लस के की वैल्यू क्या हो जाएगी, बहुत आराम आराम से कर रहे हैं, जल्दीबाजी में करेंगे ना तो फिर कुछ ना कुछ मिस्टेक हो जाएगा। ये आ गया एच प्लस के की वैल्यू जो आई है, मैंने कहा उसको पुट करना है 1 में एफ एक्स वाई की वैल्यू के लिए, क्योंकि जी एक्स वाई से जो कंडीशन आ रहा है दोनों को यूज करना है ना, दोनों का कंबाइंड देखना है कि क्या सॉल्यूशन मिल रहा है। जो जी एक्स वाई में आया उसको पुट करेंगे एफ एक्स वाई में, तो f x y putting in f x y लिखेंगे पहले, putting in f x y, तो f x y is equal to, अब बस दो ही तीन स्टेप में खत्म होने वाला है ये। F x y is equal to h square plus k square था, प्लस ये था टू इंटू एच प्लस के, तो two into h plus k, h plus k की जगह ये पूरा डाल देंगे, minus h square plus k square by three minus h k by three और एक था बाहर से टू। अब इस पूरे को सॉल्व करना है, बहुत आराम से सॉल्व करना है, कोई जल्दीबाजी नहीं है। जब आप सॉल्व करोगे तो h square plus k square बाहर निकलेगा तो minus two by three h square minus two by three k square minus two by three h k और प्लस टू।
तो ये आ जाएगा टू प्लस, ध्यान से देखो इन दोनों को एच स्क्वायर और एच स्क्वायर को सॉल्व करेंगे तो one minus two by three कितना बचेगा, वन तो थ्री हो जाएगा, थ्री माइनस टू, इन दोनों को सॉल्व करके लिखना है बच्चे, या एक साथ लिख ही देते हैं। चलो h square minus two by three h square plus, इतना समझाने से अच्छा है, k square minus two by three k square minus two by three h के। तो ये आ जाएगा two plus one minus two by three, तो थ्री में से टू गया one, one by three h square, one by three k square minus two by three h के। तो ये आ गया two minus two by three h के। अब आप एक काम करो ना, कुछ फॉर्म दिख रहा है मैथमेटिक्स के अकॉर्डिंग जो आपने एक्सप्रेशन बचपन से पढ़ते चले आ रहे हो, मुझे तो भाई दिख गया, आपको भी दिख जाना चाहिए। H square plus k square minus two h k, कोई बताएगा मुझे इसको क्या लिख सकते हैं? ये जो मैंने किया कोई आइडेंटिटी होती है ये? हाँ, आप के माइनस एच भी बोल सकते थे, एच माइनस के भी बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये आई है वैल्यू किसकी, एफ एक्स वाई की वैल्यू आई है, एफ एक्स वाई की वैल्यू आई है। अब आप मुझे ये बताओ कि दिस वैल्यू ये हमेशा क्या होगी, greater than equal to zero. अब चैप्टर थर्ड याद करो एम एम ई वन का, एम एम ई टू में भी हम लोगों ने चैप्टर फिफ्टीन में किया हुआ है ये क्वाड्रेटिक ऑप्टिमाइजेशन। तो अगर f x y is equal to two plus greater than zero, यानी कि अगर कुछ पॉजिटिव, नॉन नेगेटिव बोलते हैं वैसे, पॉजिटिव अगर चीज़ है टू से बड़ी ही होगी, टू से बड़ी ही होगी ये वैल्यू, टू से तो कम नहीं आएगी। तो हम लिख सकते हैं f x y greater than equal to two. अगर इग्नोर कर दें हम तो नहीं स, नहीं आई बात समझ में, eight is equal to five plus three होता है ना, अगर हम एक पॉजिटिव को हटा दें तो क्या अब ये इक्वल रहेगा? नहीं, ये चेंज हो जाएगा, अब एल एच एस बड़ा हो जाएगा। वही चीज कर रहे हैं, एक चीज को अगर इग्नोर कर दिए, इसको इग्नोर कर रहे हैं, लिख लो साइड में, इग्नोर कर रहे हैं कुछ पॉजिटिव चीज को, पहले दो पार्ट मिल करके हो रहे थे एफ एक्स वाई के इक्वल, अब एक पार्ट अगर हट गया तो फिर दूसरा वाला पार्ट तो छोटा पड़ जाएगा ना, तो लेस देन का उसके साइड से लेस देन देखा जाएगा और एफ एक्स वाई के साइड से ग्रेटर देन देखा जाएगा। तो एफ एक्स वाई या तो टू या टू से बड़ा होगा। अब टू या टू से बड़ा है, अब बस खत्म ही है। तो अब आप मुझे बताओ कि टू से बड़ा है तो कहाँ तक जाएगा भाई, इसका तो कोई अंत नहीं है, ये तो इन्फिनिटी तक जाएगा। लेकिन क्या टू से नीचे हम जाएंगे? नहीं, तो टू ही हमारा मिनिमम वैल्यू होगा।
So minimum value of f x y equal to two, और ये कहाँ पर मिल रहा है? एट वन वन। जब आप एफ एक्स वाई निकालोगे तो ये आ जाएगा one square plus one square यानी कि two, which is equal to f one one के ही बराबर आ रहा है। मतलब मिनिमम वैल्यू इस तरीके से भी हम वन वन के आसपास कोई दूसरे पॉइंट को सर्च करना चाह रहे थे, हमने ट्राई किया कि कोई और मिनिमम मिल जाए लेकिन नहीं मिल पा रहा। सारी वैल्यूज उसके वैल्यू से क्या आ रही है, बड़ी आ रही है। मतलब अगर आप वन वन के अलावा कोई वैल्यू लोगे तो वो टू से बड़ी आएगी, तो फिर टू ही हमारा मिनिमम वैल्यू है और वो किस पे मिला है, वन वन पे मिला है। सो तो one one is the one one is the minima. One plus H और वन प्लस के नहीं मिल पाया, वन वन ही हमारा पॉइंट ऑफ मिनिमा हुआ। अब बताओ ये समझ में आया या नहीं आया? ये मेथड आपको आना चाहिए क्योंकि ये प्रूव करने को आ सकता है पेपर में, किसी क्वेश्चन में बी या सी पार्ट में तीन चार नंबर का आ सकता है कि prove that it is the point of minima not by using second order condition. तब आपको इस तरीके से करना होगा। समझ में आई बात? ये ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक था इसलिए मैंने करा दिया। अगर इसमें किसी को कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं। फिर से एक बार बता दे, सब कुछ मैसअप हो गया है तो कैलकुलेशन काफ़ी ज़्यादा था ना इसमें। यहाँ ध्यान दो, हमें वन वन ही पॉइंट ऑफ मिनिमा है, इसको वेरीफाई करना है। तो हमने वन वन के अलावा कोई दूसरा पॉइंट ले लिया, one plus H one plus K, और ढूंढ रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि उस पर वन वन से भी छोटी वैल्यू आ जाए। और साथ ही साथ हमने एफ वन वन भी निकाल करके रखा हुआ है कि वन वन की वैल्यू कितनी आ रही है, टू आ रही है। तो अगर टू से नीचे मान लो one point five, one point seven, one किसी और पॉइंट पे आ गया तो फिर वन वन थोड़ी रह पाएगा पॉइंट ऑफ मिनिमा, नया मिल जाएगा मिनिमा। तो न्यू मिनिमा हम लोग सर्च करना चाह रहे हैं, इसलिए वन वन से डिफरेंट पॉइंट ले रहे हैं। डिफरेंट पॉइंट लेने का तरीका होता है उसमें कुछ चेंजेस ला दो, वन प्लस एच और वन प्लस के कर दिया हम लोगों ने। अब उस पर एफ एक्स वाई, क्योंकि ये अग, इसको अभी हम लोगों ने माना है कि वन प्लस एच और वन प्लस के हमारा पॉइंट ऑफ मिनिमा है, वो एफ एक्स वाई को भी सेटिस्फाई करेगा, जी एक्स वाई को भी सेटिस्फाई करेगा। एफ एक्स वाई में डाल करके हम लोगों ने यहाँ तक पहुँच गए, फिर उसके बाद से जी एक्स वाई में डाल करके कहाँ तक पहुँचे, आ, दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना है। तो दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने का तरी, तरीका है कि एच के का जो एक्सप्रेशन आया है इसको यहाँ डाल दो, डाल दिया हम लोगों ने एफ एक्स वाई में, तो एफ एक्स वाई जो है वो होल स्क्वायर के फॉर्म में आ गया, two plus some positive quantity, two plus some positive quantity. अब अगर इसको इग्नोर कर देंगे तो टू से बड़ा आ जाएगा, वही आ गया f x y is greater than equal to two, तो two is the minimum value जो कि वन वन पे था, कोई और वैल्यू टू से छोटा मिला नहीं, इसलिए वही हमारा मिनिमा रह गया। आई बात समझ में? किसी को कोई प्रॉब्लम इसमें?
नहीं है? आगे बढ़े बच्चे, अब आगे क्वेश्चन करने जा रहे हैं, आप लोग रेडी हो जाएं, आप लोगों को करना है। यूटिलिटी फंक्शन दे रहे हैं, एक इजी क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, बच्चे कर लेते हैं इसको खुद से। आप लोग अपना पेन रेडी रखो और मेरे साथ साथ करो और देखना कि कहाँ फंस रहे हैं। क्वेश्चन लिखना, u is equal, क्वेश्चन लिखो, u is equal to x plus two y plus one. U generally utility function के लिए होता है, नहीं तो लिखा हुआ लैंग्वेज में आएगा is the utility function. Language तो बहुत कुछ होता है, शॉर्टकट में लैंग्वेज लिख रहे हैं। हमें ऑप्टिमाइज करना है, optimise utility function if P X is equal to, तो क्वेश्चन में दिया हुआ है optimise utility function if P X is equal to four rupees में दिया हुआ है and P Y is equal to rupees six and question आप लोग भी लिख लो पूरा। एंड इन इसी टाइप का क्वेश्चन आता है पेपर में, कभी यूटिलिटी के बजाय कुछ और दे देगा, लेकिन क्वेश्चन इसी टाइप का होगा। And income is rupees one thirty, मतलब उस पर्सन का इनकम वन थर्टी है और कौन सा मेथड यूज करना है ये दिया रहता है। यूज लैग्रेंजियन मेथड या लैग्रेंज मेथड एंड देखो साथ साथ ये भी दिया हुआ है verify second order condition also and verify second order condition also. मतलब जो मैक्सिमा मिनिमा आएगा उसको हमें सेकंड ऑर्डर कंडीशन में डाल करके चेक भी करना है कि हाँ ये सही आया है, जो मिनिमा है वो सही में पॉइंट ऑफ मिनिमा है, जो मैक्सिमा है वो सही में पॉइंट ऑफ मैक्सिमा है। जिनको आता है वो बच्चे अपना करना शुरू भी कर दें। इसको सभी बच्चों को भी पाँच मिनट का टाइम लेकर के, जो बच्चे रिकॉर्डेड लेक्चर दे रहे हैं वो वीडियो पॉज करके पाँच मिनट का खुद से सेल्फ टाइम लेकर के और इसको ट्राई करना है। बस हिंट इतना ही हम दे रहे हैं कि कभी भी यूटिलिटी फंक्शन होता है, यूटिलिटी क्या होता है, सेटिस्फैक्शन ऑफ अ कंज्यूमर या कस्टमर। तो आपका सेटिस्फैक्शन हमेशा कस्टमर क्या चाहता है, उसका सेटिस्फैक्शन मैक्सिमम हो या फिर मिनिमम हो, जल्दी बताओ मुझे।
ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर इन्होंने कंफ्यूजन में डाल दिया क्वेश्चन, उन्होंने क्लियरली दिया नहीं कि क्या करना, ऑप्टिमाइज वर्ड यूज कर दिया। ध्यान दे रहे, ऑप्टिमाइज वर्ड यूज कर दिया, ये हमें खुद डिसाइड करना है। लिखेंगे एक word, since a consumer always wants, a consumer always wants to maximize his utility, so we have to find maximum value of utility. ये लैंग्वेज लिख करके आपके दिमाग में जो भी आइडिया आता है ना, उसको एक बार प्रेजेंट कर देना है पेपर पे, उसको एक बार प्रेजेंट कर देना है पेपर पे, ठीक है। मैक्सिमम वैल्यू ऑफ यूटिलिटी, तो क्वेश्चन हमारा इस टाइप का बन जाएगा, maximise utility function x plus two into y plus one subject to, अब सब्जेक्ट टू क्या आएगा? जब भी आप यूटिलिटी कोई, आप जा रहे हो कोई कमोडिटी परचेज करने, तो आप अपना पॉकेट भी तो देखते हो ना कि भाई मेरे पॉकेट में कितने पैसे हैं, क्या हम उसको परचेज कर सकते हैं या नहीं कर सकते। अब ध्यान से सुनना, अगर एक कमोडिटी का एक्स का अगर प्राइस है फोर, तो फिर टोटल कितना परचेज करेगा एक्स का, फोर एक्स लगेगा उसको। अगर एक कमोडिटी वाई का है प्राइस सिक्स, तो टोटल वो कितना पे करेगा, y is the x and y is the quantity of first and second commodity, और ये होना चाहिए वन थर्टी के इक्वल। इनकम इज रुपीज वन थर्टी। अब आप कह सकते हो कि मैम कम भी तो कर सकता है, जरूरी थोड़ी है कि जितना मनी होता है हम सारा का सारा मतलब ये परचेज करने में ही लगा देते हैं, कुछ हम लोग सेविंग भी तो कर सकते हैं। लेकिन बच्चे याद रहे यहाँ पर लैग्रेंज मेथड बोला है, लैग्रेंज मेथड में लेस देन इक्वल टू का कोई प्रोविजन नहीं है, हमेशा इज इक्वल टू ही आएगा। समझ में आ गई बात? मैंने बताया कि चैप्टर एटीन जब हम लोग कर रहे हैं तो इज इक्वल टू का कर रहे हैं, लेस देन इक्वल टू में फिर कौन सा मेथड आ जाएगा, एलपीपी आ जाएगा। तो यहाँ पर ये भी आपको दिमाग लगाना है कि सारा का सारा मनी वो यूज कर ले रहा है अपना, इसलिए इज इक्वल टू थर्टी लगाएंगे। ये हो गया हमारा बजट कंस्ट्रेंट, इसको बोलते हैं बजट इक्वेशन बोलेंगे, कंस्ट्रेंट नहीं बोलेंगे। अगर ये लेस देन इक्वल टू होता तो कंस्ट्रेंट बोलते, ये बजट इक्वेशन हो गया। ये बात आई सबको समझ में? अब मैंने आपको एफ एक्स वाई का हिंट दे दिया है, this is your F x y like u x y and this is your g x y. अब आप इसको लैग्रेंजेस मेथड से थोड़ा सा आगे बढ़ो। अ, जो बच्चे लाइव में हैं उनको दो से तीन मिनट का टाइम दे रहे हैं कि कहाँ तक आप बढ़ते हो, फिर आप बताना कि मैम क्वेश्चन हो गया या हम लोग अटक गए, फिर उसके बाद से हम ट्राई करेंगे, आप लोग अपना मैच करना। अच्छा रहेगा कि हम आपको एक मौका दें ये क्वेश्चन करने का।
आ, तो आप लोग सभी बच्चे इसको दो तीन मिनट में ट्राई करो, और जो रिकॉर्डिंग वाले बच्चे हैं वो पाँच दस मिनट टाइम लेकर के आप लोग इसको पूरा ट्राई करो, कोशिश करो करने का। नहीं होगा तो फिर आप वीडियो ऑन करके देखना कि मैंने कैसे सॉल्व किया हुआ है, ठीक है। तो सभी बच्चों ने ट्राई कर लिया और सबका आ भी गया सिक्सटीन और इलेवन। जिन बच्चों का नहीं आया वो लोग ज़रा मैच करें कि कैसे करना है इसको। तो सबसे पहले हम लोग लैग्रेंजियन फंक्शन बनाएंगे। तो वी फॉर्म लैग्रेंजियन फंक्शन, और पूरा फॉर्मेटिंग के साथ पेपर में करना है। लैग्रेंजियन फंक्शन विथ लैम्डा, हमने लैम्डा को माना है lambda as Lagrange multiplier, as Lagrange multiplier. देखो लैग्रेंजियन फंक्शन बन रहा है L X Y is equal to U X Y बनेगा और minus lambda into G X Y minus C चलेगा। यू एक्स वाई है आपके पास x plus two into y plus one minus lambda four x plus six y minus one thirty. इसके बाद से हम लोग करते हैं L x dash is equal to zero, L y dash is equal to zero, L lambda dash is equal to zero. तीनों करेंगे तो एल एक्स डैश करेंगे तो एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे, तो थोड़ा सा ओपन कर ले बच्चे, थोड़ा सा इजी हो जाएगा। तो मल्टीप्लाई करके ओपन कर लेते हैं, x y plus two y plus x plus two, ठीक है, माइनस लैम्डा, और इसको पूरा रहने देते हैं, four x plus six y minus one thirty. जब एल एक्स डैश करेंगे तो एल एक्स डैश में क्या मिलेगा हमें, एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो वाई, यहाँ से वाई मिलेगा, यहाँ से वन मिलेगा और इधर से फोर लैम्डा मिलेगा, minus four lambda is equal to zero. Y के रिस्पेक्ट में करेंगे तो एक्स मिलेगा, टू मिलेगा और माइनस सिक्स लैम्डा मिलेगा is equal to zero. Lambda के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये पूरी चीज़ आ जाएगी four x plus six y is equal to one thirty. ये तीन इक्वेशन आ गई हमारी। देखो तीनों इक्वेशन को यूज करके सॉल्व करना है। तो थर्ड इक्वेशन में एक्स और वाई है, कोई लैम्डा नहीं है, तो हम यहाँ से ना y को सॉल्व करके लिख देंगे four lambda minus one. Y की वैल्यू आ गई लैम्डा के टर्म्स में, फोर लैम्डा माइनस वन। यहाँ से x की वैल्यू निकाल देंगे, x is equal to six lambda minus two, और इनको पुट कर देंगे थर्ड में, वन टू थ्री। तो पुटिंग एक्स एंड वाई से लैम्डा आ जाएगा ना, putting x and y in third, third में डालेंगे तो फोर इंटू एक्स है तो फोर इंटू एक्स में आ जाएगा six lambda minus two plus six into y, तो four lambda minus one equal to one thirty. इधर आ जाएगा twenty four lambda minus eight plus twenty four lambda minus six is equal to one thirty. Twenty four lambda twenty four lambda is forty eight lambda, eight minus six is fourteen, उधर गया तो फोर्टीन ऐड हो जाएगा तो वन फोर्टी फोर, तो सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, सिक्सटीन नाइन जा, फिर थ्री थ्री जा, लैम्डा की वैल्यू आ गई थ्री। लैम्डा की वैल्यू क्या आ गई बताओ, थ्री आ गई। ये 2nd order condition में यूज होगा। अब इसी से हम लोग x और y निकाल लेंगे ना। X क्या था, six lambda minus two, x is equal to six lambda minus two, ये आ जाएगा six into three minus two, eighteen minus two sixteen. Y है फोर लैम्डा माइनस वन, तो y इज इक्वल टू आ जाएगा four into lambda is three minus one, twelve minus one eleven. तो पॉइंट इज, पॉइंट एक ही निकल करके आया, पॉइंट इज सिक्सटीन इलेवन और लैम्डा कितना आ गया थ्री। ये x है, ये y है और ये लैम्डा है। अगर आपको ये होता है कि कहीं z ना लोग समझ लें तो आप ऐसे लिख दो with lambda is equal to three. यहाँ तक तो सबने कर लिया होगा। अब एक ही पॉइंट है तो वही हमारा मैक्सिमा है मिनिमा है, कैसे डिसाइड होगा? तो 2nd order condition बोला हुआ है ना क्वेश्चन में यूज करने को, यूजिंग 2nd order condition. अब 2nd order condition में डी निकालते हैं। डी क्या होता है? डी सबको याद है format, zero g x dash g y dash g x dash g y dash L x x double dash L x y double dash L y x double dash L y y double dash determinant. ये सब चीज़ें नहीं है हमारे पास, तो इन सब चीज़ों को पहले इकट्ठा कर लें फिर डी में पुट कर देंगे। तो जी एक्स वाई क्या है हमारे पास? G x y is four x plus six y minus one thirty. तो जब आप यहाँ पे जी एक्स डैश निकालोगे तो फोर आएगा, जी वाई डैश निकालोगे तो सिक्स आएगा। चलो फोर और सिक्स तो क्लियर हो गया। तो यहाँ पर पुट कर दे बच्चे, zero four six four six.
अब लेग्रेंजियन फंक्शन कहाँ है? लेग्रेंजियन फंक्शन को एक बार और लिखना पड़ेगा, या एल एक्स डैश और एल वाई डैश को ही लिख देते हैं, इतना मेहनत से जो निकाला है। एल एक्स डैश, एक मिनट, इज इक्वल टू निकाला हुआ है ना L X dash, L X dash is this one, y plus one minus four lambda, तो y plus one minus four lambda, और L Y dash is, Y के रिस्पेक्ट में जो किया था वो था x plus two minus six lambda, x plus two minus six lambda. तो हमें चाहिए L X X double dash, X X double dash, कहीं एक्स है ही नहीं बच्चे, ये देखो कहीं भी एक्स नहीं है, जीरो कर दे। फिर चाहिए L X Y double dash, Y तो दिख रहा है, वाई तो है बच्चे, वन आ गया। फिर चाहिए हमें L Y Y double dash, Y कहीं है ही नहीं इसमें, ये आ गया जीरो। तो देखना जरा सामने में सब कुछ स्क्रीन पे दिख रहा है, इसकी वैल्यू जीरो, ये वन और ये जीरो, तो ये zero, L X X double dash, L Y Y double dash, इन दोनों जगह पे सेम होता है ना। अब इसकी वैल्यू निकालो, देखो क्या आता है। Zero into anything is zero, minus four into four into zero और माइनस सिक्स, माइनस सिक्स, और फिर प्लस सिक्स इंटू तभी this into this minus this four, ये आ जाएगा माइनस नहीं plus twenty four plus twenty four is equal to forty eight which is greater than zero. अब लिखेंगे since d is greater than zero, since d is greater than zero, so जो पॉइंट आया था, क्या पॉइंट था हमारा, what was the point, sixteen eleven. देखा 2nd order condition कितना इजीली निकल गया। तो कल जो हमने क्वेश्चन किया था वो थोड़ा लेंथी था, लेकिन एग्जाम में आएगा तो इसी लेवल का आएगा। So sixteen eleven gives us maximum utility. अब मैक्सिमम यूटिलिटी नहीं पूछा है, वो भी हो सकता है किसी सी पार्ट में हो, तो वो आप निकाल सकते हो। वैसे अभी जो मैंने क्वेश्चन दिया उसमें नहीं पूछा है, लेकिन निकाल करके बता देते हैं। मैक्सिमम यूटिलिटी कितनी हो जाएगी, मैक्सिमम यूटिलिटी थी x plus two into y plus one, उसमें पुट कर देना है x की जगह पे सिक्सटीन और y की जगह पे इलेवन, ये हो जाएगा एटीन और ये हो जाएगा ट्वेल्व। तो एटीन टू जा थर्टी सिक्स और थ्री आ गया कैरी, एटीन वन जा टू हंड्रेड सिक्सटीन। तो टू हंड्रेड सिक्सटीन आ गई हमारी मैक्सिमम यूटिलिटी। वैसे तो थ्योरेटिकल अप्रोच में कहा जाता है कि हम यूटिलिटी नहीं निकाल सकते कि कौन किससे कितना सेटिस्फाई होता है। हो सकता है मेरे पास अगर एक बिस्किट का पैकेट है तो हम उसी से सेटिस्फाइड हैं, लेकिन मेरे बगल वाला बंदा जो उसके पास पचास बिस्किट के पैकेट हो फिर भी वो सेटिस्फाइड नहीं है। लेकिन फिर भी व्हेन वी नीड कंपैरिजन, जब हम कंपैरिजन करते हैं तो कंपैरिजन के लिए यूटिलिटी फंक्शन को क्वांटिफाई कर दिया जाता है। ये आप माइक्रो में पढ़ोगे थर्ड सेम में, क्वांटिफाई कर सकते हैं। कुछ चीज़ें जो थ्योरेटिकल होती हैं जिनको मेजर नहीं किया जा सकता, उनके लिए भी हम लोग एक फंक्शन बना लेते हैं, क्वांटिफाई कर देते हैं to have healthy comparison. Comparison कर सके कि कौन सा ज़्यादा है कौन सा कम है, ठीक है, कौन सा आ, मतलब ज़्यादा है और कौन सा कम है। तो ये चीज़ हम लोगों ने देखा। ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चन होंगे इसमें। अब आप 18.2 भी ट्राई कर सकते हो। और हमारे कोर्स में सिंगल कंस्ट्रेंट का ही है, दो कंस्ट्रेंट वाले नहीं है। फिर भी अगर किसी के कॉलेज में पढ़ाया जाता है दो कंस्ट्रेंट वाले तो आप मुझे बताना, तो दो कंस्ट्रेंट वाला भी हम करा देंगे। अभी तक तो मुझे जहाँ तक पता है सिर्फ सिंगल कंस्ट्रेंट वाला ही है। दो कंस्ट्रेंट होगा तो बस उसमें क्या फ़र्क पड़ जाएगा, विथ टू कंस्ट्रेंट तो थोड़ा सा वर्किंग और ज़्यादा बढ़ जाएगा। विथ टू कंस्ट्रेंट में कुछ ऐसा क्वेश्चन हो जाता है, maximise F X Y subject to G one X Y is equal to C one, G two X Y is equal to C two. दो कंस्ट्रेंट वाले में लैग्रेंजियन बन जाएगा L X Y is equal to F X Y minus lambda one. अब दो दो आ जाएंगे Lagrangian multiplier, G one X Y minus C one minus lambda two G two X Y minus C two. और इसमें देखो इक्वेशन कितने सारे बनेंगे, एक तो लैग्रेंजियन को एल एक्स के रिस्पेक्ट में, वाई के रिस्पेक्ट में, लैम्डा वन के रिस्पेक्ट में और लैम्डा टू के रिस्पेक्ट में। तो हर पॉइंट का एक्स वाई और लैम्डा वन लैम्डा टू निकलेगा। उनके लिए कोई सेकेंड ऑर्डर कंडीशन हमें नहीं पढ़ना, खाली पॉइंट निकालने का आ सकता है अगर दो कंस्ट्रेंट होंगे तो। ये भी एक बार वेरीफाई कर लेंगे, जैसे कॉलेज खुलेगा आपके कॉलेज में अगर कराते हैं ये टॉपिक तो इसको भी हम लोग क्लास में करेंगे। एक बार बस मुझे चेक करने की ज़रूरत है, आप ही लोगों की तरफ से रिप्लाई आएगा तो टू कंस्ट्रेंट वाला भी क्वेश्चन क्लास में करवाएंगे।
तो अब आप लोग 18.2 कर सकते हो और नेक्स्ट क्लास में हम लोग economic interpretation करेंगे। वो भी एक अच्छा टॉपिक है, तो इस क्लास में स्टार्ट करना सही नहीं रहेगा क्योंकि वो एक घंटा कम से कम लेता है और इतना टाइम नहीं बचा है हमारे पास, हमारे पास, अ, थोड़ा कम टाइम बचा है। तो economic interpretation इस क्लास में सही नहीं रहेगा, नेक्स्ट क्लास में लेना सही रहेगा। Next class will be our class fourth chapter 18। थोड़ा और आपको रिवाइज करने का मौका मिल जाएगा ना, तो economic interpretation अच्छे से समझ में आएगा। economic interpretation उन्हीं को समझ में आएगा जिनको पूरा लैग्रेंजियन मेथड आ चुका है। कल जो मैंने एक एग्जांपल कराए थे वो और आज एक यूटिलिटी वाला कराया, ये दो क्वेश्चन जो बिना देखे कर सकते हैं, पूरा सब कुछ निकालना, सेकेंड ऑर्डर वेरीफाई करना, हर चीज, उन्हीं को economic interpretation है। integration क्यों कर दिया मैंने, interpretation ऑफ लैग्रेंज मेथड। थोड़ा सा थ्योरेटिकल है इसलिए आपको, अ, मेथड पे कमांड होना चाहिए, तभी आप समझ पाओगे। जो टर्म्स हम यूज करेंगे ना तभी आपको समझ में आएगा। तो आप लोग इसको करके आ जाओ और फिर नेक्स्ट क्लास में हम लोग, अ, स्टार्ट करेंगे ये, और envelop theorem भी स्टार्ट करेंगे। तो इस, इन सब के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Till then bye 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 bye.